Class 6 math chapter 13 circles worksheet 1 करेंगे और वर्कशीट 1 करने से पहले हम इसका इंट्रोडक्शन देख लेते हैं, CIRCLE को समझ लेते हैं, CIRCLE के एलिमेंट क्या होते हैं, रेडियस क्या होता है, डायमीटर क्या होता है, आर्क क्या होता है, इन सब बातों के बारे में हम पहले जान लेते हैं, उसके बाद हम वर्कशीट 1 करेंगे। तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में देखो ये फिगर्स दे रखी हैं हमें, जैसे ये स्क्वायर है, ये ट्राइंगल है, ये रेक्टेंगल है। ये सभी, ये तीनों फिगर्स लाइन सेगमेंट से मिलकर बनी है। जैसे ये रेक्टेंगल है, एक लाइन सेगमेंट ये है, एक ये है दो, एक ये तीसरा और एक चौथा, चार लाइन सेगमेंट से मिलकर ये फिगर बनी है। इसको हम रेक्टेंगल बोलते हैं। ऐसी स्क्वायर भी चार लाइन सेगमेंट से मिलकर बना है। और जैसे और ट्राइंगल है, ट्राइंगल में कितने लाइन सेगमेंट है, थ्री लाइन सेगमेंट है, 1 2 एंड 3। ठीक है, मगर आप CIRCLE को देखेंगे, CIRCLE में कोई लाइन सेगमेंट नहीं है। ये CIRCLE बोल रहा है I am not made of any line segment. तो CIRCLE होता है इस तरह का, और CIRCLE का एक क्या होता है, सेंटर होता है। ठीक है, बिल्कुल बीचों बीच में इसका एक पॉइंट होता है जिसको हम सेंटर बोलेंगे। आपने डेली लाइफ में कई ऐसी चीज़ें देखी होंगी, सर्कुलर चीज़ें देखी होंगी, जैसे साइकिल का पहिया है, ये गोल टेबल है, इसका टॉप, ये सीढ़ी है, ये फुटबॉल है और ये छल्ले दे रखे हैं। ठीक है, तो ये क्या है, सर्कुलर है। अब CIRCLE के जो एलिमेंट हैं उनके बारे में पढ़ लेते हैं। एलिमेंट ऑफ ए CIRCLE, जैसे ये CIRCLE है, अगर इसको हाफ कर देंगे हम, ठीक है, तो उसको बोलेंगे हम सेमी CIRCLE। जैसे एक गत्ते का एक CIRCLE बनाया और उसको ऐसे काट दिया हमने, ठीक है, बिल्कुल आधा आधा ऐसे काट दिया, तो ये क्या हो, ये इसको क्या बोलेंगे हम, आधे CIRCLE को क्या बोलेंगे, सेमी CIRCLE। सेमी का मतलब होता है हाफ। ठीक है, और अगर इसका फोर्थ पार्ट अगर हम ले लें तो उसको क्या बोलते हैं, quarter, quarter of a CIRCLE। ठीक है, जैसे चलो एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे एक ये मान लो एक ये रोटी है, ठीक है, बिल्कुल गोल सर्कुलर रोटी है। अगर इस रोटी का बिल्कुल ऐसे कर दें, हाफ कर दें, तो ये दो पार्ट में हो जाएगी, एक पार्ट ये, एक पार्ट ये, तो इसको बोलेंगे हाफ। ये वाला जो पार्ट है जिसको मैंने शेडेड किया है, ये हाफ है, पूरे CIRCLE का हाफ है, यानी कि इसको क्या बोलेंगे हम, सेमी CIRCLE। एक सेमी CIRCLE ये है, एक सेमी CIRCLE ये है। ठीक है, और अगर इसके चार पार्ट कर दें हम, चार पार्ट कर दिए, 1 2 3 4, और एक पार्ट कोई ले लें ऐसे, कोई एक पार्ट ले लें इस तरह से, मान लो ये वाला पार्ट ले लिया हमने, ठीक है, तो इस पार्ट को, चौथे हिस्से को क्या बोलेंगे हम, इसको बोलेंगे हम quarter, quarter of a CIRCLE। समझ गए होंगे आप।
उसके बाद है the point O is called the centre of the circle. जो बिल्कुल इसके बिल्कुल सेंटर में होगा उसको क्या बोलेंगे हम, बिल्कुल बीचों बीच होगा उसको हम क्या बोलेंगे, सेंटर ऑफ द circle. जैसे ये हमने एक गत्ते का बनाया था, एक बार इसको ऐसे फोल्ड किया हमने, एक बार ऐसे फोल्ड किया, इधर से ऐसे, ठीक है, और एक बार इधर से ऐसे फोल्ड किया, दो बार फोल्ड किया हमने। तो जहाँ पर ये जो फोल्ड करने की एक लाइन सी बनेगी, ठीक है, इस तरह से लाइन बनेगी, जहाँ पे ये दोनों लाइन आपस में काटेंगी, ठीक है, इंटरसेक्ट करेंगी, वो उसका क्या है, सेंटर है सी, ठीक है, या ओ कह सकते हैं इसको। अगर पॉइंट ओ मानना है तो इसको ओ मान लो, ये इसका क्या है, सेंटर है, ठीक है। अब आगे हम पढ़ेंगे radius of a circle. Radius क्या होता है? Radius is a line segment joining the centre of a circle to any point on the circle. Radius क्या होता है? जैसे मान लो एक ये circle है, ये इसका सेंटर ओ है, मान लो बिल्कुल बीचों बीच इसका सेंटर ओ है। अब यहाँ से रेडियस से हमने circle की ये जो बाउंड्री है इस पर टच कराना है, चाहे कहीं से भी करा लो। ये क्या है, मान लो ओ, ये पॉइंट ले लें ए, तो ओ ए ये क्या हुआ, इसका रेडियस हुआ। ओ ए की जो लेंथ होगी वो इसका रेडियस है। ऐसी ऐसे भी ले सकते हैं हम, ये पॉइंट बी, तो ओ बी भी रेडियस है। ऐसे भी ले सकते हैं, ओ सी भी रेडियस है, ऐसे भी ले सकते हैं, ओ डी भी रेडियस है। यानी कि एक circle के बहुत सारे रेडियस होते हैं, ठीक है। तो क्या डेफिनेशन है इसका? Radius is a line segment joining the centre of the circle to any point on the circle. कोई भी, कोई भी लाइन सेगमेंट हो जो सेंटर से हम लेंगे और वो कहाँ पे होएगा, लाइन सेगमेंट कहाँ तक जाएगा, उसकी बाउंड्री तक जाएगा, जैसे कि ये ओ ए, ठीक है। Radius is a line segment joining the centre of circle to any point on the circle. किसी भी circle, जो ये circle है, कहीं पर भी वो पॉइंट हो सकता है, ठीक है, उसको हमने सेंटर के साथ ज्वाइन करना। मान लो ये पॉइंट है, सेंटर के साथ ज्वाइन करेंगे तो ये क्या बनेगा, रेडियस बनेगा, ठीक है। अब आगे देखते हैं, a circle can have many radii, ठीक है, यानी कि जो circle है उसके बहुत सारे रेडियस हो सकते हैं। अभी अभी मैंने समझाया आपको। We can measure and see that all the radii of a circle are equal length. और जितने भी इसके रेडियस होंगे, जितने भी किसी circle के रेडियस होंगे, बहुत सारे होते हैं, ठीक है, और उन, उन सब की लेंथ क्या होगी, इक्वल होगी। अगर मान लो ओ ए टू सेंटीमीटर है तो ओ सी भी टू सेंटीमीटर होगा, ओ डी भी टू सेंटीमीटर होगा और ओ बी भी टू सेंटीमीटर होगा, ठीक है। यानी कि किसी circle के, कोई circle है, अगर उसके बहुत सारे रेडियस हैं तो वो सभी रेडियस क्या होंगे, इक्वल होंगे, ठीक है। आगे आगे diameter of a circle.
Diameter is a line segment whose end point lie on the circle and which passes through the center of the circle. अब ये क्या चीज़ है, जैसे मान लो ये हमारे पास एक CIRCLE है, ये इसका सेंटर है, ठीक है। तो डायमीटर जो लाइन सेगमेंट है वो कहाँ से होके जाएगा, हमेशा सेंटर से होके जाएगा, चाहे ऐसे चला जाए सेंटर से होके, ये सेंटर है ना, वो सेंटर है, चाहे ऐसे चला जाए चाहे ऐसे चला जाए, ये सब डायमीटर होंगे, ठीक है। तो diameter is a line segment, ये एक लाइन सेगमेंट है हुज एंड पॉइंट लाई, मान लो ये P है, ये Q है, तो P Q क्या है, डायमीटर है, क्या है, इसको क्या बोलेंगे, diameter. Diameter is a line segment whose end point lie on the circle and which passes through the centre of the circle, ठीक है। और इसके जो एंड पॉइंट है, इस लाइन सेगमेंट के एंड पॉइंट क्या है, CIRCLE के ऊपर होंगे, एक पॉइंट P यहाँ पे है, पॉइंट Q यहाँ पर है, ठीक है। Which passes through the centre of the circle. और याद रखना ये डायमीटर हमेशा सेंटर से होके, ऐसा लाइन सेगमेंट है जो सेंटर से होके पास करेगा, ठीक है। अगर कोई ऐसे खींचता है, ठीक है, तो इसको हम डायमीटर नहीं बोलेंगे, डायमीटर हमेशा सेंटर में से होकर जाएगा और CIRCLE को टच करेगा, ठीक है। यहाँ पे टच कर रहा है और यहाँ पे टच कर रहा है, दो पॉइंट पे, ठीक। अब नेक्स्ट है हमारे पास, जैसे चलो ये पहले ये देख लेते हैं, जैसे बहुत सारे रेडियाई होते हैं किसी CIRCLE के, वैसे ही किसी CIRCLE के बहुत सारे डायमीटर होते हैं, ठीक है। तो जैसे एक डायमीटर ये हो गया, अब सेंटर में से होके जाना चाहिए, एक डायमीटर ये हो गया, एक डायमीटर ये हो गया, एक डायमीटर ये हो गया, बहुत सारे आप डायमीटर ले सकते हैं, ठीक है। तो जैसे रेडियाई बहुत सारे होते हैं, ऐसे डायमीटर भी बहुत सारे होते हैं। अब नेक्स्ट है हमारे पास relation between radius and diameter of a circle, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। डायमीटर और रेडियस के बीच में क्या रिलेशन होता है। जैसे एक CIRCLE है, ये इसका सेंटर है और मान लो ए बी क्या है, इसका डायमीटर है। अगर मैं इस डायमीटर को लेता हूँ 14 सेंटीमीटर, मैंने डायमीटर ए बी, इसकी लेंथ ए से लेके बी तक मैंने ले ली 14 सेंटीमीटर, तो रेडियस तो सिर्फ यहाँ से लेके यहाँ तक होगा या फिर यहाँ से लेके यहाँ तक होगा। रेडियस को हम कैसे लिख सकते हैं, या फिर ओ ए है रेडियस यहाँ पे, या फिर ओ बी है। और रेडियस क्या होता है आपको पता है, इक्वल होता है, जितने भी रेडियस ले लो किसी CIRCLE के सभी इक्वल होते हैं, ठीक है। तो रेडियस क्या है, ओ बी या फिर ओ ए, ठीक। और ए बी क्या है, डायमीटर, ये क्या है, डायामीटर।
इन दोनों में क्या रिलेशन होती है? रिलेशन क्या होती है? जो डायमीटर है वो रेडियस से ट्वाइस होता है। अगर हम डायमीटर को, चलो मैं डी लिख देता हूँ डायमीटर को और रेडियस को लिख देता हूँ स्मॉल are, ठीक है। तो रेडियस है, डायमीटर क्या होता है? डबल होता है। किसका? रेडियस का। अगर रेडियस ओ बी अगर सेवन सेंटीमीटर है, ओ बी सेवन सेंटीमीटर है, तो डायमीटर क्या होगा? इसको टू से मल्टीप्लाई कर दो, सेवन टू जा फोर्टीन, ठीक है। अगर हमें रेडियस गिवन है, मान लो रेडियस है सेवन सेंटीमीटर और डायमीटर निकालना है, तो आपको पता है जो डायमीटर है वो रेडियस से ट्वाइस होता है। टू से मल्टीप्लाई कर दो इसको, टू मल्टीप्लाई सेवन रेडियस को, तो कितना आ जाएगा? फोर्टीन सेंटीमीटर, ठीक है। ऐसे ही अगर हमें रेडियस निकालना है, डायमीटर गिवन है, अगर रेडियस निकालना चाहते हैं हम, चलो स्मॉल are लिख देते हैं, अगर रेडियस हम निकालना चाहते हैं तो जो डायमीटर है उसको हम टू से कर देंगे डिवाइड, ठीक है। हाफ होता है डायमीटर का, हाफ होता है रेडियस। जैसे मान लो इस केस में हमें दे रखा था डायमीटर अगर 14 सेंटीमीटर है तो रेडियस निकालो, तो रेडियस कितना होगा? अगर डायमीटर गिवन हो और रेडियस निकालना हो तो हम क्या करेंगे, डायमीटर को टू से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। फॉर्मूला क्या है? डी बाई टू, यानी कि फोर्टीन बाई टू, यानी कि कितना आ जाएगा? सेवन सेंटीमीटर आ जाएगा, ठीक है। तो समझ गए क्या रिलेशन है इन दोनों के बीच में। जो डायमीटर होता है वो रेडियस का ट्वाइस होता है। अगर हमें रेडियस गिवन है और डायमीटर निकालना है तो टू से मल्टीप्लाई कर दो रेडियस को, ठीक है। और अगर हमें डायमीटर गिवन है, रेडियस निकालना है तो उसको टू से डिवाइड कर दो, ठीक है। या टू से मल्टीप्लाई करना है या टू से डिवाइड करना है, ध्यान रखना। अगर डायमीटर निकालना है तो रेडियस को टू से मल्टीप्लाई करेंगे और अगर रेडियस निकालना है तो डायमीटर को टू से डिवाइड करेंगे, ठीक है। हो गया ये भी। अब देखते हैं हम आगे chord of a circle. Chord क्या होता है? देखो ये एक सर्कल है, ये इसका सेंटर है। A chord is a line segment whose end point lie on the circle. अब ये हमने एक यहाँ पे टच कर रही है लाइन सेगमेंट, यहाँ पे टच कर रहा है, दो पॉइंट सर्कल पे टच कर रहा है, तो इसको हम क्या बोलेंगे? कॉर्ड बोलेंगे। तो ये भी कॉर्ड हो सकती है, ये भी हो सकती है कॉर्ड, ये भी हो सकती है, और ऐसे सेंटर में से होके भी जा सकती है कॉर्ड, ठीक है। ये सभी क्या हैं? कॉर्ड्स हैं। अब ये जो सेंटर में से जो होके कॉर्ड जा रही है उसका एक नाम हमने पहले ही बता रखा है। क्या कहते हैं जो सेंटर में से होके कॉर्ड जाती है उसको हम क्या बोलते हैं? डायामीटर बोलते हैं, ठीक है। हम ये पढ़ चुके हैं, जो सेंटर में से होके लाइन सेगमेंट जाता है और सर्कल को टच करता है एंड पॉइंट उसके, तो उसको हम डायमीटर बोलते हैं। तो ये वाली जो कॉर्ड होती है, जो डायमीटर कहेंगे जिसको, सेंटर में से होके जो जाएगा वो लॉन्गेस्ट कॉर्ड होती है, सबसे बड़ी कॉर्ड यही होती है किसी सर्कल की, ठीक है, डायामीटर, ठीक है, ये भी समझ गए आप। उसके बाद है आर्क एंड Arc and semi circle. Arc क्या होता है? जैसे कोई सर्कल है, मान लो ये सर्कल है हमारे पास, इसका कोई एक पार्ट, ठीक है, मान लो ये ए बी, ये क्या है, इसकी एक एक पार्ट ले लिया हमने, इसको हम क्या बोलेंगे, आर्क बोलेंगे, आर्क ऑफ the circle. मान लो एक हमारे पास ऐसे चूड़ी थी, बैंगल थी, वो टूट गई, टूट गई तो ऐसे रह गई और दो हिस्सों में टूट गई और एक ऐसे, दो पार्ट में, एक ये वाला पार्ट और एक ये बचा बचा हुआ पार्ट, ठीक है। तो इसको और इसको क्या बोलेंगे हम, आर्क बोलेंगे। ये दोनों क्या है, ये और ये क्या है, सर्कल की आर्क्स है, ठीक है। Arc is a part of a circle, ये सर्कल का एक पार्ट है। It can be of any size, ये किसी भी साइज की हो सकती है, ठीक है, छोटी बड़ी जैसी भी हो सकती है। और अगर आर्क को दिखाना हो तो तीन पॉइंट हम लेते हैं, ठीक है। जैसे कि मान लो ये एक सर्कल था और हमने ये आर्क दिखानी है, मान लो ये ए और सी यहाँ तक थी आर्क, ये वाली आर्क हमने दिखानी है, तो एक पॉइंट बीच में और लेना पड़ेगा, कहीं पे भी ले सकते हो आप। ये पॉइंट ले लिया हमने बी, तो इस आर्क को क्या बोलेंगे हम, इस आर्क को बोलेंगे ए बी सी। क्या, कौन सी आर्क बोलेंगे, ए बी सी, और ये इस पे, इसके ऊपर ऐसा आर्क जैसा एक निशान लगा देंगे, ठीक है। तो इसको ऐसे दिखाते हैं, आर्क ए बी सी, तीन पॉइंट से दिखाते हैं, एक शुरू वाला पॉइंट, एक एंड वाला पॉइंट, एक कोई बीच में ले लो, तो इसको और इसके ऊपर ऐसे कर देंगे हम, इसको बोलेंगे आर्क ए बी सी, ठीक। Half of a circle is called the semi circle, ये आपको बता दिया। अगर बिल्कुल हाफ ले लें, यहाँ तक ले लें, मान लो ए यहाँ तक ले लें ऐसे, बिल्कुल हाफ ले लें ऐसे, तो ए ये वाला, इसको क्या बोलेंगे हम, सेमी सर्कल बोलेंगे, ठीक है। ये क्या हो गया, सेमी सर्कल। उसके बाद है circumference of a circle. Circumference क्या होती है किसी सर्कल की? सर्कमफ्रेंस, सर्कमफ्रेंस का मतलब है इसकी बाउंड्री, इसका पेरीमीटर। जैसे मान लो एक हमने तार ली या धागा लिया और धागे का ऐसे हमने एक सर्कल बना दिया, ऐसे एक धागा लेके ऐसे एक सर्कल बना दिया, ठीक है। और इस धागे को जब हम खोलेंगे तो मान लो ये, जब इसको धागे को ऐसे खोल दिया हमने सर्कल को, इसी तार का हमने क्या बनाया था, इसी धागे का हमने सर्कल बनाया था, इसको खोल दिया, तो इसको क्या बोलेंगे, ये इसकी क्या है, इसकी पूरी लेंथ है इसकी, ये जो सर्कल की जो बाउंड्री थी उसकी लेंथ है, मान लो ये 14 सेंटीमीटर थी, मान लो पूरा धागा 14 सेंटीमीटर का था और इसी का हमने CIRCLE बनाया, तो इस CIRCLE की जो बाउंड्री की लेंथ कितनी होगी, 14 सेंटीमीटर। ठीक है, तो इसको हम पेरीमीटर भी बोल सकते हैं, perimeter of a circle, perimeter of a circle. ठीक है, perimeter of a circle is called the circumference of the circle, यानी कि इस CIRCLE की बाउंड्री की लेंथ कितनी है वो उसका क्या होगा, सर्कमफ्रेंस होगा। ठीक है, समझ गए। तो इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे। वर्कशीट जो 1 है इसकी हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे और उसका लिंक आपको इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या आप प्लेलिस्ट चेक कर लेंगे तो आपको प्लेलिस्ट में भी वर्कशीट 1 और 2 का लिंक मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।